एवरीवन, स्वागत है आप सबका आज के current affair analysis लेक्चर में, जिसमें Indian Express, PIB and other sources से ली गई न्यूज़ को होलिस्टिकली एनालाइज किया जाएगा आपके prelims, mains एंड interview को ध्यान में रखते हुए। ये लेक्चर आपके UPSC, स्टेट पीसीएस exams के लिए उपयोगी साबित होगा। लेक्चर से रिलेटेड वैल्यू एडिशन की पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी। वहाँ जाना है, ज्वाइन करना है डेली करंट अफेयर की पीडीएफ्स के लिए। स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर भी एक मोटिवेशनल कोट से। Expansion is life, contraction is death, love is life and hatred is death. यानी कि यहाँ पे स्वामी विवेकानंद कह रहे हैं कि आपको ऑप्टिमिस्ट होके आगे बढ़ते रहना है, ठीक है, अपनी लाइफ को एक्सपैंड करना है और एक्सप्लोर करते जाना है अपनी लाइफ को, ठीक है। अगर आप प्रिपरेशन में आप एक्सप्लोर करिए चीज़ें, जैसे कि अगर आप कुछ चीज़ों में फ़ेल भी हो रहे हैं तो क्या मिस्टेक वहाँ पे हुई, कैसे ठीक की जा सकती है, ठीक है, इन सबको एक ऑप्टिमिस्टिक नज़रिए से देख के आगे चलना है। मैं महिमा मिश्रा प्रेजेंट करती हूँ आज का Indian Express newspaper analysis. Index देखते हैं क्या पढ़ना है और क्यों पढ़ना है। सबसे पहला टॉपिक पढ़ेंगे live in relationship arguments for. ये gs paper 1 के लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है एंड interview के लिए तो इम्पॉर्टेंट है ही, ठीक है। एक बीजेपी एमपी हैं हरियाणा के, उन्होंने इस पे कुछ कमेंट्स किए हैं, देखते हैं कि एडिटोरियल में क्या बोला गया है। कनाडा डबल्स फंड रिक्वायरमेंट्स, और ये फंड होगा फंड रिक्वायरमेंट यानी कि जो कनाडा में फॉरेन नेशनल्स पढ़ रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं या वहाँ रह रहे हैं, उनके वहाँ रहने की फंड को ज़्यादा मतलब डबल कर दिया गया है। इंडिया पे भी इसका इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है, देखते हैं वो भी। India Korea electronic origin data exchange, ये कल ही हुआ है, ये इसके बारे में भी पढ़ेंगे। इंडिया कोरिया रिलेशंस यहाँ पे इम्पॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि कोरिया एक ऐसी कंट्री है, कोरिया वियतनाम ऐसी कंट्रीज़ है ना जिनसे रिलेशंस अभी कुछ ही सालों में ज़्यादा बढ़ते चले जा रहे हैं, ज़्यादा स्ट्रेंथन हो रहे हैं, ठीक है, तो ये भी पढ़ेंगे। फीमेल वर्कफोर्स पार्टिसिपेशन रेट से रिलेटेड दिल्ली का एक डाटा रिलीज़ किया गया है, आपको नेशन का पढ़ना है और दिल्ली में जो जेंडर गैप है आपको उसे हाईलाइट करना है अपने essay में एंड interview में, ठीक है। आपको बहुत सेलेक्टिवली पढ़नी होती है रीजनल न्यूज़। मिज़ोरम की न्यू सीएम बने, ये आपके UPPCS RO ARO exam के लिए इम्पॉर्टेंट होगा। री इंट्रोडक्शन ऑफ डोडो, ये एक एक्सटिंक्ट बर्ड है जिसे री इंट्रोड्यूस किया जाएगा, कुछ जेनोम की, अ, की सीक्वेंसिंग करके इसे री इंट्रोड्यूस किया जाएगा मॉरिशस में, ये भी पढ़ेंगे। महुआज एक्सपल्जन, ये महुआ मोइत्रा आपको पता होगा बहुत दिनों से ये न्यू, ये न्यूज़ चल रही है, इसका फाइनल डिसीजन आ गया है एथिक्स कमेटी का। मैं ये न्यूज़ को इसीलिए नहीं कवर कर रही थी क्योंकि ये आगे, अ, जब कंक्लूड होगी तो मैंने सोचा मैं सब वहीं पे पढ़ा दूँगी बाद में।
इसी से रिलेटेड पढ़ेंगे एथिक्स कमेटी। लोकसभा की एथिक्स कमेटी इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि ये काफ़ी दिनों से न्यूज़ में है। पहली न्यूज़ कवर करते हैं, ये एक एडिटोरियल है हर चॉइस। यहाँ पे बीजेपी एमपी हरियाणा ने बोला है कि जो लिव इन रिलेशनशिप्स, जो लिव इन रिलेशनशिप्स अब चलती जा रही हैं, ये हमारे इंडिया के, इंडिया का जो की जो सोसाइटी है, इसका जो कल्चर है, उसके लिए ये एक डिजीज़ है और ये इसका इराडिकेशन ज़रूरी है। ठीक है, ये जो वेस्टर्न वैल्यूज़ यहाँ पे स्प्रेड हो रही हैं ये बहुत बुरा है हमारे कल्चर के लिए, हमारे इंडियन कल्चर के लिए। अब यहाँ पे ऑथर पॉइंट आउट कर रहे हैं कि ऐसा नहीं है कि, अ, कि जो अरेंज्ड मैरिजेस होती हैं उसमें सब खुश ही होंगे। ठीक है, यहाँ पे ऑथर ने क्या बोला है, ये वाला interview के लिए इम्पॉर्टेंट है आर्ग्यूमेंट्स फॉर प्रेजेंट करने के लिए। ठीक है, आपको बैलेंस्ड होकर आर्ग्यूमेंट देना है, बिल्कुल कॉन्ट्राडिक्टरी भी नहीं बोलना वहाँ पे कि आप एक तरफ बोलेंगे कि सही है, एक तरफ बोलेंगे नहीं सही है, इतना कॉन्ट्राडिक्टरी भी नहीं होना। बट हाँ, आपके व्यूज़ में ही वहाँ पे एक बैलेंस नज़र आना चाहिए इंटरव्यूअर को। यहाँ पे ऑथर ने क्या बोला है कि ये उस टाइम पे कमेंट दिया गया है जब इंडिया एक, जब वुमेन, इंडिया की पब्लिक लाइफ में आ रही है, जैसे कि council of scientific and industrial research में उनका पार्टिसिपेशन है, चंद्रयान टू, चंद्रयान थ्री, इन सब में पार्टिसिपेशन रहता है। अभी गगनयान में पार्टिसिपेशन है वुमेन का। नारी शक्ति वंदन अधिनियम, जिसके तहत क्या था, रिजर्वेशन मिलेगा वुमेन को, आर्म्ड फोर्सेस में लाया गया वुमेन को, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ प्रोग्राम, उज्ज्वला स्कीम, इसके तहत क्या हो रहा है, वुमेन का एम्पावरमेंट हो रहा है। अब ज़्यादा एम्पावरमेंट हो रहा है इसलिए जो पैट्रियार्कल सोसाइटी है वो उन्हें फिर से दबाना चाहती है, उनकी चॉइसेस को नहीं यहाँ पे देखती। ठीक है, recently data released by National Crime Bureau record shows an increase four percent of crime, यानी कि चार प्रतिशत वुमेन के अगेंस्ट क्राइम बढ़ा है 2022 में। ठीक है, अब चार परसेंट बढ़ा है, इसमें यह भी पॉइंट आउट किया गया है कि जो क्राइम होता है वुमेन पे वो उनके आसपास के मेंबर्स करते हैं, उनके इंटीमेट पार्टनर्स और हस्बैंड, फैमिली मेंबर्स, ठीक है, और रिलेटिव्स, ऐसे ही लोग ही, मतलब आसपास के लोग ही उन पे क्राइम करते हैं। तो ऐसा नहीं है कि इंडिया का अगर डाइवोर्स रेट अगर काफ़ी लो है तो ये नहीं कह सकते कि शादियां बिल्कुल सक्सेसफुल हो रही हैं। ठीक है, पेरेंटल कंसेंट, अगर पेरेंट्स के कंसेंट से, उनकी राय से, उनकी सहमति से शादी होती है तो ये नहीं कहा जा सकता कि आपकी आपकी शादी हमेशा कामयाब रहेगी या हमेशा ठीक चलेगी। यहाँ पे ऑथर का ये आर्ग्यूमेंट है और आपको ये पॉइंट आउट करना है। कुछ ऐसे पॉइंट्स होने चाहिए जो एक एक फेवर में पॉइंट लेके आए और अगेंस्ट में भी लेके आए, बट कॉन्ट्राडिक्टरी नहीं हो जाना, आपको कंक्लूड करना है। ठीक है कि इंडियन सोसाइटी कंक्लूजन में आप क्या बोलेंगे कि इंडियन सोसाइटी एक इवॉल्विंग सोसाइटी है। अब जैसे जैसे हमारी सोसाइटी इवॉल्व हो रही है, हमें इसके ड्रॉबैक्स एंड एंड एक इवॉल्विंग नेचर को देखते ही, मतलब देख के ही स्टेप लेने होंगे। ठीक है, आप अपना बायस्ड वहाँ नहीं रखेंगे। ये नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ देखते हैं, Canada now doubles fund requirement for foreign students. अब इंडिया कनाडा रिलेशंस की बात आ सकती है क्योंकि खालिस्तानी जो सेपरेटिस्ट थे उनकी किलिंग के लिए इंडियन एजेंट को यानी कि इंडियन इंडिया को ही जिम्मेदार ठहराया गया। ठीक है, अब इंडिया ने बोला कि ये हमारी पॉलिसी नहीं है कि हम दूसरे देश में जाके लोगों को मारें, ठीक है, ये हमारी फॉरेन पॉलिसी नहीं है, तो आप हम पे ये इल्ज़ाम ना लगाएँ। अब यहाँ से इकट्ठे हो गए इंडिया और कनाडा के रिलेशंस। अब कनाडा ने यहाँ पे क्या अनाउंस किया है कि जो मिनिमम कॉस्ट है living financial requirement for international students उसे एक जनवरी 2024 से डबल कर दिया जाएगा। अभी टेन थाउजेंड कैनेडियन डॉलर्स लगते हैं, अब क्या होगा, जनवरी से चेंज करके इसे twenty thousand six hundred thirty five Canadian dollars लगेंगे अगर कोई फॉरेन नेशनल्स वहाँ पे रहना चाहते हैं। ये उनकी मिनिमम रिक्वायरमेंट है। ठीक है, अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि लार्ज चंक होता है इंडिया की तरफ से, या यानी कि हमारी तरफ से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स आते हैं, स्पेशली पंजाब से। जब interview में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इंडिया और कनाडा के रिलेशंस में थोड़ी सी बिटरनेस देखी गई है या कड़वाहट देखी गई है, इसके बारे में आपकी क्या राय है और कौन-कौन से ऐसे रीसेंट इंसिडेंसेस हुए हैं जिनसे आप कह सकते हैं कि इंडिया और कनाडा के रिलेशंस अच्छे नहीं चल रहे हैं, तो आप बताएंगे खालिस्तानी सेपरेटिस्ट। अभी यूएस में भी, यूएसए में भी अभी एक पुन्नू नाम के थे खालिस्तानी सेपरेटिस्ट, उनकी भी देहांत हुआ है, तो उसके लिए भी इंडिया को एक्यूज़ किया जा रहा है कि आपके एजेंट ने मारा है। ठीक है, तो इस चीज़ के लिए इंडिया बार बार कह रहा है कनाडा को कि जो आपने खालिस्तानी के लिए सेफ है, सेफ हेवन वहाँ पे बनाया है उसे हटाना है, कि खालिस्तानी आपके देश में जाके शरण ले रहे हैं और हमारे ही देश के खिलाफ स्टेप्स ले रहे हैं। ठीक है, ये चीज़ आपको पॉइंट आउट करनी है, आपको भारत सरकार के साथ रहना है, भारत सरकार बनना है। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट देखेंगे India Korea electronic origin data exchange system. Recently मतलब कि कल हुआ है ये India Korea electronic origin data exchange, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में यहाँ पे डाटा को एक्सचेंज किया जाएगा, दोनों कंट्रीज़ के बीच में पार्टनरशिप हुई है।
किसके तहत हुआ है? ये इसे फैसिलिटेट करेगा, यानी कि और आगे बढ़ाएगा किसे? Comprehensive economic partnership agreement. Economic partnership का मतलब क्या होता है? जो ट्रेड रिलेटेड मेजर्स है ना, वो दोनों कंट्री के फेवर में रहे, ये होती है इकोनॉमिक पार्टनरशिप। जैसे कि सप्लाई चेन हो गया, ट्रेड, अ, कुछ मेजर्स हो गए, वो दोनों कंट्री को फ़ायदा पहुंचाए। यहाँ पे रिलेशंस इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि ये, अ, UPSC कोर एरिया से नहीं पूछता बल्कि पेरिफेरल मतलब एरिया से पूछता है। न्यूज़ नहीं पूछी जाएगी, क्या पूछा जाएगा? पेरिफेरल एरिया से mains के क्वेश्चन बनेंगे। यहाँ पे देखते हैं इंडिया एंड कोरिया रिलेशन। यहाँ पे कोरिया की मैं अगर बात करती हूँ तो वो साउथ कोरिया है, नॉर्थ कोरिया से रिलेशन अच्छी नहीं है, वहाँ पे डिक्टेटरशिप है। नॉर्थ कोरिया का जो किम जोंग है वो, अ, आए दिन, अ, न्यूक्लियर की धमकियाँ देते रह, अ, मतलब देता रहता है दे, वो देशों को, और इंडिया इसका समर्थन कभी नहीं करता। ठीक है, तो यहाँ पे साउथ कोरिया की बात हो रही है। जब North Korea and South Korea के बीच में जब लड़ाई हो रही थी तो इंडिया ने, अ, एक मेजर रोल प्ले किया था सीज फायर एग्रीमेंट में। ठीक है, अब यहाँ पे ट्रेड आप ऐसे ही आईआर में जब आप आंसर लिखेंगे तो आप उसे एक मल्टी डायमेंशनल वे में शो करेंगे, प्रेजेंट करेंगे। ठीक है, ट्रेड एंड इकोनॉमिक, यहाँ पे एनुअल बाय, जो बायलेटरल ट्रेड है इंडिया एंड साउथ कोरिया का वो रीच किया है US dollar two point twenty one point five billion two thousand eighteen में, और ये क्रॉस कर रहा है, आगे बढ़ता जा रहा है। ठीक है, यहाँ पे वैसे, अ, कोरिया की, अ, जो इन्वेस्टमेंट है उसे फैसिलिटेट करने के लिए यहाँ पे इंडिया ने लॉन्च किया है Korea plus facilitation centre under Invest India, यानी कि इन्वेस्टर्स को असिस्ट किया जा सके, गाइड किया जा सके कि आप कौन-कौन से एरियाज़ में इन्वेस्ट कर सकते हैं, कितना इन्वेस्ट कर सकते हैं, आपको कितना फ़ायदा होगा। ठीक है, ये लॉन्च किया गया है Korea Korea plus facilitation centre के तहत। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट भी बहुत आती है इंडिया में। ठीक है, अभी US dollar six point nine four billion is the one of the key investor in India. इतनी इन्वेस्टमेंट के साथ साथ साउथ कोरिया बहुत इंपॉर्टेंट एक इन्वेस्टर बन जाता है इंडिया के लिए। डिफेंस रीजन में भी सहयोग and here बिलोग is a part of a proposed establishment of MOU between coast guards of to improve maritime security in Indian Ocean region. यानी कि ये क्या, ये वाला जो प्रोग्राम है सहयोग वाला, ठीक है, इसमें साउथ कोरिया के जो मैरीटाइम मेंबर्स हैं या, अ, आर्मी है, कोस्ट गार्ड है, उनके साथ हमारा कोलैबोरेशन रहेगा ताकि इंडियन ओशन रीजन में हम पीस एंड प्रॉस्पेरिटी इस्टेब्लिश कर पाएँ।
ठीक है, सिक्योरिटी इस्टेब्लिश कर पाएँ। कल्चरल रीजन, अब कोरिया की जो क्वीन है, क्वीन है queen how Huang memorial park, ये ये कब बना गया है? ये रामकथा पार्क में बनाया गया है अयोध्या में, सरयू नदी के किनारे, क्योंकि वहाँ की जो क्वीन है वो इंडियन रूट्स की मानी जाती थी। ठीक है, क्वीन है नहीं मतलब क्वीन थी, ठीक है, तो वो इंडियन रूट्स की मानी जाती थी। कंक्लूजन यहाँ पे क्या देखेंगे, क्योंकि कुछ बिटरनेस तो नहीं है रिलेशंस में, ठीक है, तो आप कंक्लूजन एक पॉजिटिव कंक्लूजन ही आप प्रेजेंट करेंगे, बोलेंगे कि इंडिया और साउथ कोरिया का रिलेशन बहुत अच्छा चल रहा है और म्यूचुअल एक एक फ्रेंडशिप की तरह दोनों दोस्त कंट्रीज़ आपस में आगे बढ़ रही हैं। ठीक है, ट्रेड में एंड डिफेंस में, इन सब में, इन सब के एरिया में साउथ कोरिया और इंडिया का एक यूनिक रिलेशन देखा जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट देखेंगे, fewer women in Delhi part of workforce, a comparison with national data shows, यानी कि यानी कि नेशनल डाटा के हिसाब से दिल्ली में कम वुमेन वर्कफोर्स पार्टिसिपेशन रेट है। ठीक है, एक डाटा रिलीज़ किया गया है by cities directorate of economics and statistics department. उन्होंने क्या बोला है कि 2021 और 2022 में जो वर्कर पॉपुलेशन रेशियो था वो कितना था? 8.8% for the female population. India, total India में कितना है? 24%, यानी कि टोटल वर्कफोर्स में से 24% महिलाएँ ऐसी हैं जो काम कर रही हैं। ठीक है, वर्कफोर्स पॉपुलेशन रेट क्या होता है? Indicator use to assess the country's employment situation. Workforce population यानी कि पॉपुलेशन में से कितने कर्मी हैं, यानी कि वर्क कर रहे हैं। The ratio informs us about the proportion of country's population that actively contributes to the production of goods and services, यानी कि goods and services, manufacturing sector और सर्विस सेक्टर का ये एक कि ये एक स्थिति दिखाता है कि, कि आपकी कंट्री में कितनी है, कितना वर्कफोर्स पार्टिसिपेशन रेट है। लेबर वर्कफोर्स पार्टिसिपेशन रेट क्या होता है? वो लोग जो एम्प्लॉयड हैं या काम को ढूंढ रहे हैं, इसमें एक्सक्लूड किया है जो काम नहीं करते, जैसे कि जो काम को नहीं ढूंढ रहे हैं, जैसे कि स्टूडेंट्स, पेंशनर्स एंड हाउसवाइफ्स। तभी यहाँ पे जो अनपेड डोमेस्टिक लेबर कहा जाता है ना, जो जो हाउसवाइफ्स होती हैं, इसीलिए कहा जाता है कि इनके काम को भी रिकॉग्निशन मिलना ज़रूरी है। ये सोशोलॉजी का कॉन्सेप्ट है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है आपके gs paper 1 के लिए भी एंड interview के लिए भी।
ठीक है, यहाँ पे जेंडर गैप देखा गया है स्पेशली आफ्टर पैंडमिक, जो कोविड नाइन्टीन था ना, उसके बाद क्या हुआ, वुमेन वापस नहीं गई अपने अपने काम पे और वो घर तक ही सीमित रह गई। अनएम्प्लॉयमेंट रेट क्या होता है, वो जो काम करना चाहते हैं वो काम ढूंढ रहे हैं, उसके बावजूद उन्हें काम नहीं मिल रहा है, इसके ये इसे कहते हैं unemployment rate. This reflects the inability of an economy, यानी कि हमारी जो अर्थव्यवस्था है वो सफिशिएंट नंबर ऑफ जॉब्स यानी कि नौकरियाँ नहीं प्रदान कर पा रही हैं, ये इसकी इनेबिलिटी, अपनी कंट्री की इनेबिलिटी दिखाता है। ठीक है, ये डाटा थोड़ा सा इम्पॉर्टेंट है, दिल्ली स्पेसिफिक उतना इम्पॉर्टेंट नहीं है, बट येस नेशनल वो नेशनल कैपिटल है, याद रखना है डाटा। एंड interview में बस आपको यूटिलाइजेशन आना चाहिए कि आप डाटा पढ़ रहे हैं, येस जेंडर गैप पढ़ रहे, आ, मतलब पढ़ रहे हैं, तो आप उसे कैसे यूटिलाइज करेंगे अपने ऐसे में। ऐसे में अगर वुमेन का पार्टिसिपेशन आता है तो आप दिखाएंगे कि रिसेंट सर्वे हुआ है दिल्ली में, तो एक रिपोर्ट आई है, क्या प्रेजेंट किया गया है कि नेशनल एवरेज से दिल्ली में workforce participation rate, labour female workforce participation rate बहुत कम है। ये चीज़ें ना आपको बस यूज़ करनी आनी चाहिए, आंसर अपने आप अट्रैक्टिव लगेगा। और यही चीज़ें होती हैं जो आपको एक एवरेज एस्पिरेंट से आगे बढ़ाती हैं। लालदुहोमा न्यू मिजोरम के प्रेसिडेंट बने हैं। ये आपके UPPCS ro aro जो एग्ज़ाम आ रहा है अभी इलेवन फेब को, बहुत इंपॉर्टेंट है उसके लिए, ठीक है, पूछा जा सकता है। ये यहाँ पे क्या है, first non Congress and non Mizo National Front chief minister of Mizoram है सिंस इट्स फॉर्मेशन इन 1987। ठीक है, ये थोड़ा सा फैक्ट याद रखना है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट देखेंगे, not so dead after all, plan to revive long lost dodo. Dodo यहाँ पे एक पक्षी है जो एक्सटिंक्ट हो गया है, ठीक है, इसे रीइंट्रोड्यूस किया जाएगा मॉरिशस में। अब आप लोग बोलेंगे एक्सटिंक्ट हो गया तो रीइंट्रोड्यूस कैसे किया जाएगा? मॉरिशस से ये एक्सटिंक्ट हो गया था क्योंकि डच सेलर्स वहाँ पे गए। कुछ एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़ इसके लिए बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबल मानी जा रही हैं। इनके एग्स को डॉग कैट इन्होंने ख़राब कर दिया और धीरे धीरे इनकी संख्या घटती चली गई। डोडो इज़ स्टिल रिमेंबर्ड, यानी कि अगर prelims में या फिर जीएस पे prelims में या फिर किसी U P P C S R O A R O में भी अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि रिसेंटली कौन से पक्षी को मॉरिशस में री इंट्रोड्यूस करने की बात कही गई है, तो आप लिखेंगे डोडो।
Still remembered as the ultimate icon for <clears throat> human caused extinction, it is a canary of coal mine of anthropogenic destruction. ठीक है, अगर एंथ्रोपोजेनिक एक्शन जैसे ही चलते रहे तो क्या होगा, बायोडाइवर्सिटी ख़त्म होती चली जाएगी और एक्सटेंशन होता चला चला जाएगा। Next important, after Mahua's expulsion, यहाँ पे महुआ मोइत्रा है जिन पे ये आरोप लगा था कि आपने घूस ली है, ब्राइब ली है क्वेश्चन पूछने के लिए सरकार से। ठीक है, क्वेश्चन पूछना देखिए ऑपोजिशन का हक है। ठीक है, अगर डेमोक्रेसी को चलाना है तो ऑपोजिशन का जो विरोधी पार्टी है उसका क्वेश्चन पूछना बहुत ज़रूरी है। बट यहाँ पे घूस लेके एक एक पर्टिकुलर क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था। ठीक है, घूस लेके किया गया है तो ये एथिक्स, ये अनएथिकल है। Trinamool Congress Mahua Moitra was expelled. ये एथिक्स के, ये एथिक्स कमेटी काफ़ी दिनों से न्यूज़ में थी, ये वाली महिला महिला बहुत न्यूज़ में थी। ठीक है, महुआ मोइत्रा, मैंने इसे कवर नहीं किया था कि जब ये केस कंक्लूड होगा तो एक साथ पढ़ा दिया जाएगा। ठीक है, guilty of indulging in unethical code, unethical मतलब कंडक्ट में उन्हें पाया गया। अनएथिकल कंडक्ट क्या है? कैश फॉर क्वेरी, यानी कि उन्होंने कैश लिया है, घूस ली है, ब्राइब ली है क्वेश्चन पूछने के लिए। नॉर्मली हाउस हाउस प्रोसीडिंग्स को चैलेंज नहीं किया जा सकता क्योंकि आर्टिकल 122 ये वाला इसीलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे कुछ आर्टिकल्स कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस मेंशन किए गए हैं। आर्टिकल 122 क्या कहता है कि पार्लियामेंट की जितनी भी प्रोसीडिंग्स होती हैं वो <clears throat> चैलेंज नहीं की जा सकती कोर्ट में। The validity of any proceedings in the, ये आर्टिकल नंबर याद रखना है आर ओ ए आर ओ के लिए। ठीक है, shall not be questioned, shall not be called into question और ground for any alleged irregularity of procedure, यानी कि अगर पार्लियामेंट्री प्रोसीजर्स में कुछ दिक्कत आती है या इरेगुलरिटी होती है या, या कुछ होता है तो उसमें कोर्ट में क्वेश्चन नहीं किया जाएगा क्योंकि ये आर्टिकल 122 में मेंशन है। अब यहाँ पे ना दो आर्ग्यूमेंट्स आ रही हैं कि चलिए अगर बुरा किया है तो वो पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस की कमेटी में जाए, एथिक्स की कमेटी में क्यों गया? यहाँ पे आर्टिकल 20 भी आया। आर्टिकल 20 क्या कहता है कि जब तक लॉ ना हो उसके खिलाफ तब तक चार्ज नहीं किया जाएगा।
ठीक है, the court describes parliament action as a self protection exercise, but it also noted that the proceedings which may be tainted on the account of a substantive and gross illegality or unconstitutionally are not protected from the judicial scrutiny. यानी कि जो आर्टिकल 122 है ना, ये कोर्ट, ये लेजिस्लेचर की खुद की प्रोटेक्शन के लिए दिया गया है, बट अगर कुछ इलीगल होता है तो जुडिशियल स्क्रूटिनी से वो बाहर नहीं रहेगा। Articles article 105 deals with the powers and privileges of the parliament. ये वाला आर्टिकल नंबर भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। ठीक है, आर्टिकल 105 ये पार्लियामेंट की पावर से डील करता है। आर्टिकल 1053 क्या कहता है कि वो privileges and immunities of each house of parliament, ठीक है, that is Lok Sabha and Rajya Sabha, वो टाइम टू टाइम फ्रेम किया जाएगा by the by the law of parliament. ठीक है, पार्लियामेंट इसके लिए कानून लेके आएगी और वो टाइम टू टाइम फ्रेम किया जाएगा। अब यहाँ पे आचार्य है एक जो मोइत्रा की तरफ से इन्होंने बोला है। क्या बोला है कि प्रिविलेजेस कमेटी और एथिक्स कमेटी में ना डिफरेंसेस होते हैं। ठीक है, privileges committee and ethics committee investigate और look into the misconduct of a member, see whether that person has brought the dignity of house, यानी कि उन्होंने अच्छे से बिहेव नहीं किया है या पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस को का उल्लंघन किया है, तो वो जाएगा पार्लियामेंट प्रिविलेजेस की कमेटी में। बात समझ आ रही है? यहाँ पे पॉइंट आउट किया जा रहा है कि प्रिविलेजेस कमेटी को रेफ़र करो, एथिक्स कमेटी को नहीं। और काफ़ी दिनों में, काफ़ी दिनों से न्यूज़ कौन सी में है? एथिक्स कमेटी। <clears throat> यहाँ पे यही पॉइंट आउट किया गया है, accepting money from a businessman. ठीक है, बिजनेसमैन से पैसा लिया इन्होंने क्वेश्चन करने के लिए, for asking question was a breach of privileges and should have been inquired into by the court of by the privileges committee. Ethics committee को नहीं देना चाहिए था, प्रिविलेजेस कमेटी को देना चाहिए था। अब इनके फंक्शंस भी ओवरलैप करते हैं। अगर प्रिविलेजेस का उल्लंघन हुआ तो वो अनएथिकल माना जाएगा, राइट? तो वो ये एक क्वेश्चन आता है कि एथिक्स कमेटी को दिया जाए या पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस कमेटी को दिया जाए, क्योंकि इसके फंक्शंस आपस में थोड़ा सा ओवरलैप करते हैं, इसमें क्लैरिटी होनी ज़रूरी है। एथिक्स कमेटी के बारे में देखेंगे, ये स्पीकर फ्रॉम ये अपॉइंट की जाती है for the by the speaker for a period of one year. <clears throat> Fifteen member committee है।
ठीक है, ये क्या कंप्लेंट देखते हैं? Unethical conduct of member of Lok Sabha refer to it by the speaker. ठीक है, इस, ठीक है, स्पीकर ने कोई अनएथिकल कंडक्ट है किसी मेंबर का लोकसभा का, वो <clears throat> दी है एथिक्स कमेटी को इन्वेस्टिगेशन चार्जेस देखने के लिए। ओवरलैप विद प्रिविलेजेस कमेटी, ये याद रखनी है, 15 मेंबर कमेटी है और स्पीकर अपॉइंट करते हैं। The work of Ethics Committee and Privileges Committee often overlap. An allegation of corruption against an MP can be sent to the other body, but usually more serious accusations जाते हैं प्रिविलेजेस कमेटी पे, क्योंकि करप्शन क्या है, ये पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस का भी उल्लंघन किया गया है और अनएथिकल भी है। The mandate of the Privileges Committee is safeguard freedom, authority and dignity of parliament. Dignity of parliament का मतलब क्या है कि कुछ, अ, मतलब मेंबर्स को ना प्रिविलेजेस दी गई हैं कि आप सही ढंग से फ्री एंड फेयर होके अपनी आवाज़ उठा सकें। अगर आप बायस्ड होके उठाएँगे तो ये पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस की का उल्लंघन होगा। मतलब घूस लेके आप कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन कर रहे हैं, किसी एक पर्टिकुलर ग्रुप के लिए क्वेश्चन कर रहे हैं, तो ये बुरी चीज़ है। इसे ब्रीच ऑफ प्रिविलेज माना जाएगा। A non-MP too can accused of breach of privilege for action. Non-MP, ठीक है, अगर dignity and authority of house को इफेक्ट हो रहा है तो नॉन एमपी को भी इसमें चार्ज किया जा सकता है। Ethics committee can take only cases of misconduct. Misconduct यानी कि सही बिहेव नहीं किया गया है, वो एथिक्स कमेटी देखेगी। बट जो ज़्यादा सीरियस आरोप होते हैं वो इन्वेस्टिगेट किए जाते हैं ethics committee, sorry, privileges committee के द्वारा। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखनी है। इसके आर्टिकल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस बहुत इंपॉर्टेंट है। और interview के लिए क्या, क्या पर्सपेक्टिव होना चाहिए कि पार्लियामेंट के डिग्निटी एंड अथॉरिटी को किसी भी हालत में मेंटेन किया जाएगा, क्योंकि हमारी पार्लियामेंट ही है जो डेमोक्रेसी को अभी तक सक्सेसफुल बनाए है। ठीक है, ये, ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। तो ऐसे करते newspaper का analysis कि आपने एक पर्टिकुलर चीज़ पढ़ी, उसे पढ़ के छोड़ नहीं देना, उसे डीपली एनालाइज करना है अपने prelims, mains and interview point of view से। ठीक है, तभी वो एक सफल newspaper analysis माना जाएगा, वरना ऊपर ऊपर से अगर सुपरफिशियल पढ़ेंगे तो क्या होगा, सब कुछ वेस्ट होगा एंड सिर्फ 15 मिनट्स लगेंगे ऐसे newspaper कवर करने में। बट newspaper का आपका फिर हाथ में उठाना भी वेस्ट होगा जब आप उसे अच्छे से एनालाइज नहीं करेंगे। ठीक है, इसीलिए इंपॉर्टेंट होती हैं ये, ये चीज़ें।
तो आज के लिए लेक्चर में था बस इतना ही। वैल्यू एडिशन के पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसके लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी। वहाँ जाना है, ज्वाइन करना है डेली करंट अफेयर की पीडीएफ्स के लिए। ये पीडीएफ सिर्फ आज खुलनी चाहिए, इसके बाद हमेशा के लिए बंद हो जानी चाहिए, ठीक है। पीडीएफ्स लास्ट में नहीं खुलनी चाहिए एग्जाम के टाइम पे। आपके नोट्स बार बार खुलने चाहिए सुबह शाम, अपने नोट्स पे रिलाई करना है, ठीक है। रिवाइज़ करते रहना है टाइम टू टाइम। संडे का मैं टाइम इसीलिए देती हूँ कि आप जो भी मैंने वीक में पढ़ाया है आप वो सारी चीज़ें रिवाइज़ करें, prelims के लिए रिवाइज़ करें, mains के लिए भी अपने आंसर्स को लिखें। ये होती है इंटीग्रेटेड प्रिपरेशन, ठीक है। तो आज के लिए न्यूज़पेपर में था बस इतना ही। मिलते हैं मंडे को। आपको पूरा का पूरा रिवाइज़ करना है, ऑनेस्टली रिवाइज़ करना है। Thanks, thanks for watching, thank you so much.